क्रिकेट स्टोरी में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आखिरकार पाकिस्तान को जीत मिल ही गया। पाकिस्तान ने कनाडा को सात विकेट से हरा दिया। पहले बैटिंग करते हुए कनाडा ने 20 ओवर में 106 रन बनाए थे, सात विकेट के नुकसान पर। उसका पीछा करते हुए पाकिस्तान ने 17 ओवर में 107 रन बनाकर तीन विकेट के नुकसान पर यह मैच को जीत लिया, जिससे पॉइंट्स टेबल में पाकिस्तान के चांस अभी भी जीतने के हैं। अभी नामुमकिन नहीं हुआ है, क्योंकि अभी यूएस के दो मैच बचे हुए हैं। दो में से दो मैच तो जीत चुका है यूएस। अगर दो में से दोनों मैच यूएस हार जाता है और पाकिस्तान का बचा एक मैच अगर पाकिस्तान जीत जाता है, कनाडा के साथ तो जीत गया, अगर आयरलैंड के साथ हुए मैच में भी पाकिस्तान जीत जाता है, रन रेट अच्छा रहता है, तो पाकिस्तान आगे जाएगा और जो है तो यूएस पीछे हो जाएगा। तो ये जो है तो समीकरण बनते हैं। या कि फिर ये भी हो सकता है कि इंडिया अपना दोनों मैच हार जाए ये यूएस और कनाडा के साथ, तो भी पाकिस्तान के चांस आगे जाने का रहेगा, अगर अच्छा रन रेट रहता है पाकिस्तान का, इंडिया से ज़्यादा अच्छा रन रेट रहता है। तो ये जो है तो समीकरण बन रहे हैं पाकिस्तान के। लेकिन पाकिस्तान अभी फ़िलहाल ये मैच जीत चुका है और पाकिस्तानियों का जो मोराल है बहुत ही हाई हो गया है। ऐसा लगता है कि पाकिस्तानी कुछ भी कर सकते हैं। वो दो मैच हारे हैं ये चीज़ भूल चुके हैं और फिर से उनका कैलकुलेशन चालू हो गया है कि अगर ये हो जाएगा तो हम ये कर देंगे, ये हो जाएगा तो ऐसे क्वालिफाई सुपर एट में कर सकते हैं। इस मैच का मैं हाल बता देता हूँ आपको। कनाडा की तरफ से एरन जॉनसन और नवनीत धालीवाल जो है तो बैटिंग करने आते हैं। शुरुआत तो ठीक ठाक दिया, एरन जॉनसन ने बावन रन बनाए चौवालीस बॉल में और नवनीत धालीवाल ने केवल चार रन ही बनाए थे। हालांकि पार्टनरशिप उनका अच्छा चल रहा था क्योंकि जो नवनीत धालीवाल है ज़्यादा बॉल नहीं खेल रहे थे और जो एरन जॉनसन है बहुत अच्छी बैटिंग कर रहे थे, उनकी साझेदारी ठीक ठाक चल रहा था। और पहले तो ऐसा लग रहा था कि पाकिस्तान आज फिर से हारेगा क्योंकि पहले के छः ओवर में तैंतालीस रन बना लिए थे कनाडा ने और केवल एक विकेट ही खोया था। लेकिन जिस प्रकार से मोहम्मद आमिर ने अपने पाकिस्तान की टीम को वापसी करवाया, ये बहुत ही गजब का रहा था। और उसके बाद कनाडा की टीम टिक नहीं पाए, चाहे वो शाहीन अफरीदी हो, हारिस रऊफ हो, सारे बॉलरों ने अच्छा बॉलिंग किया और कनाडा को 106 रन पर ही रोक दिया। मैं आपको बता दूं कि पाकिस्तान के तरफ से बॉलिंग में सबसे बेस्ट बॉलिंग मोहम्मद आमिर का रहा। मोहम्मद आमिर ने चार ओवर में केवल तेरह रन देकर दो विकेट लिया, तीन दशमलव दो की इकोनॉमी से बॉलिंग किया। तो वहीं शाहीन अफरीदी ने चार ओवर में 21 रन दिया और एक विकेट लिया। तो वहीं नसीम शाह ने भी चार ओवर में 24 रन देकर एक विकेट झटके छः की इकोनॉमी से बॉलिंग किया। हारिस राउफ की बात करें तो हारिस राउफ ने भी अच्छी खासी बॉलिंग किया है, चार ओवर में 26 रन देकर दो विकेट उन्होंने भी झटका है, सिक्स पॉइंट फाइव की इकोनॉमी से बॉलिंग किया है। तो वही इमाद बसाम को आज कोई भी विकेट नहीं मिला है। वही पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान की तरफ से भी अच्छा खासा बैटिंग किया गया। मोहम्मद रिजवान और बाबर आजम की तरफ से अच्छी खासी बैटिंग किया गया। हालांकि मोहम्मद रिजवान ने तिरपन बॉल खेलकर तिरपन रन ही बनाए और बाबर आजम ने भी तैंतीस बॉल खेलकर तैंतीस रन बनाए, क्योंकि वो पिच ऐसा था कि आप शॉट नहीं खेल सकते थे, बहुत बड़े-बड़े शॉट नहीं लगा सकते थे, आउट होने का खतरा बहुत ज़्यादा रहता है क्योंकि पूरी तरह से बॉलिंग पिच है। आपको पता है कि अमेरिका के पिच कैसे दिए जा रहे हैं, तो इस वजह से जो है तो स्लो खेला। हालांकि ज़्यादा रन नहीं थे, केवल एक सौ छह रन थे, इसलिए पाकिस्तान को इजी हुआ ये मैच जीतने में। और लेकिन मैच जो है तो सत्रह ओवर तक गया, एक सौ छह रन था। आप सोच सकते हैं कि सत्रह ओवर, अठारहवें ओवर में जो है तो पाकिस्तान इस मैच को जीत पाया है, यानी कि आप सोच सकते हैं कि पिच कैसा था। फिलहाल पाकिस्तान को जीत मिल चुका है। आप इस बारे में क्या राय रखते हैं, क्या पाकिस्तान सुपर एट में क्वालिफाई कर पाएगा? अपना राय कमेंट में ज़रूर दीजिएगा और ऐसे ही क्रिकेट के वीडियो के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।